नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वागत है Education India में। तो UP Chunav 2022 को लेकर आज छठे चरण के लिए सत्तावन सीटों पर जनता जनार्दन की ओर से वोटिंग संपन्न हो चुकी है। मतदाताओं ने बढ़ चढ़कर मतदान किया है और इस दौरान जनता ने छह सौ छिहत्तर उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला ईवीएम में लॉक कर दिया है। और जब 10 मार्च को नतीजे आएंगे तभी पता चलेगा कि यहाँ पर जनता ने अपना अमूल्य वोट किसको दिया है। लेकिन उससे पहले हमारी टीम ने जो है सभी तीन सौ पचास सीटों पर जाकर सर्वे किया है, जहां पर अभी तक छह चरणों में मतदान संपन्न हो चुका है। और वहां पर दोस्तों हमारी टीम ने सभी मतदान बूथों पर पहुंचकर जनता जनार्दन के बीच रहकर उनकी राय जानिए, यानी कुल मिलाकर यूपी की जनता का सटीक सर्वे किया है। और उसके बाद दोस्तों हमने एक एक सीट का ओपिनियन पोल तैयार किया है, जो कि अभी हम आपके सामने पेश करेंगे। वहीं ओपिनियन पोल को देखकर हर पार्टी में हड़कंप मच चुकी है, नेताओं के होश उड़ चुके हैं तो मंत्रियों की भी नींद उड़ चुकी है, क्योंकि जनता ने इस बार हर पार्टी से गुलाटी मारी है और इसी वजह से हर पार्टी के सपने चकनाचूर हो चुके हैं। तो ऐसे में अभी आपको जो है UP Chunav का ओपिनियन पोल दिखाएंगे, जिससे आप सभी को ये मालूम हो जाएगा कि कौन कहां से जीतेगा और किस पार्टी को कितनी सीटें हाथ में लगेगी। तो ये जानने के लिए वीडियो को जो है पूरा का पूरा देखिए। लेकिन उससे पहले आप सभी से हमारी एक छोटी सी गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक Education India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी Education India को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान पर भी प्रेस करें, ताकि आपको आगे भी जो है UP Chunav के ओपिनियन पोल का हर वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी इस वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो UP Chunav 2022 को लेकर हमारी टीम ने यूपी के चप्पे चप्पे में जाकर सर्वे किया है। हमारी टीम जो है यूपी के हर एक गांव-गांव शहर शहर की यात्रा करके वहां पर दोस्तों रहने वाली यूपी के जनता के मन की बातों को खंगालने के बाद हर एक सीट का जो है ओपिनियन पोल सटीक तैयार किया है और वह ओपिनियन पोल अभी आपको जो है जिलों के अनुसार बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं शामली जिले के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों तीन सीटें आती है और यहाँ पर एक सीट ऐसी रहेगी जहां पर बीजेपी जीत के झंडे गाड़ेगी। तो यहाँ की दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा का कब्जा होगा। हालांकि यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी का जादू नहीं चल पाएगा, यानी कि इन दोनों पार्टियों का रंग यहाँ पर फीका ही पड़ेगा जनता पर और इसी वजह से यहाँ पर दोस्तों सपा को टक्कर जो है बीजेपी से मिलेगी। आगे बात करते हैं मुजफ्फरनगर की छह सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों जाट लैंड है और इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी को काफ़ी बड़ा नुकसान झेलना पड़ेगा, क्योंकि आरएलडी से बीजेपी का नाता टूट चुका है और इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी को एक सीट मिल पाएगी। सपा के पाले में यहाँ की पांच सीट चली जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच काफी मुकाबला कमजोर होगा। यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी का जो है खाता नहीं खुलेगा। यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी अपनी इज्जत भी नहीं बचा पाएगी। आगे बात करते हैं मेरठ की सात सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के चक्कर में जो है जनता फंसेगी और इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी की रणनीति जो है पांच सीटों पर सफल हो जाएगी और बीजेपी को पांच सीटों पर कामयाबी मिलेगी। हालांकि यहाँ पर दोस्तों सपा का पलड़ा भी जो है दो सीटों पर भारी देखने को मिलेगा और वहां पर सपा का भी होगी। इस बीच बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता यहाँ पर जो है सुपड़ा साफ कर देगी, यानी कि इन दोनों पार्टियों को जनता ऐसा नकारेगी कि ये दोनों पार्टियां यहाँ पर पानी भी नहीं मांग पाएगी। कुल मिलाकर यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के विजय रथ को रोकने का काम सपा करेगी। आगे बात करते हैं मथुरा की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की। तो इस प्रदेश में, इस इलाके में जो है बीजेपी के नाम पांच सीटें होगी। तो यहाँ पर दोस्तों सपा के नाम, बसपा के नाम और कांग्रेस पार्टी के नाम शून्य सीटें होगी, यानी कि यहाँ पर बीजेपी का तूफान आएगा, बीजेपी की प्रचंड लहर देखने को मिलेगी जिसमें हर पार्टी उड़ जाएगी। हर पार्टी यहाँ पर दोस्तों बीजेपी से करारी हार का सामना करेगी। आगे बात तक करते हैं हापुड़ की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों भंगवा लहर एक सीट पर देखने को मिलेगी जहां पर बीजेपी जीतेगी। दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिलेगी और यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी खाली हाथी अपने घर लौटेंगे, यानी यहां पर दोस्तों सपा और बीजेपी के बीच मुकाबला होगा। आगे गाजियाबाद की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की बात करते हैं। तो यहाँ पर दो सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी को जीत मिलेगी, यानी कि दोस्तों दो सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी अपने जीत का परचम लहराएगी। हालांकि दोस्तों तीन सीटें ऐसी रहेगी जहां पर सपा सभी पार्टियों का जो है सफाया करेगी, यानी कि वहां पर सपा का कब्जा होगा। हालांकि यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी अपनी इज्जत नहीं बचा पाएगी, यानी कि इन दोनों पार्टियों का यहां पर जनता खाता नहीं खोलेगी। ऐसे में यहां पर दोस्तों सपा और बीजेपी के बीच सियासी जंग होगी। आगे बात करते हैं गौतम बुद्ध नगर की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी की आंधी आएगी या फिर कहीं बीजेपी की सुनामी आएगी जिसमें हर पार्टी बच जाएगी, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों बीजेपी तीनों सीटों पर काबिज हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है बीजेपी का मुंह ताकते रह जाएगी।
आगे बात तक करते हैं बुलंदशहर की सात सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर बीजेपी जो है दो सीटों पर जीत दर्ज करेगी। हालांकि यहाँ पर दोस्तों सपा पांच सीटों पर जीतेगी। इस समय यहाँ पर सपा का तूफान आएगा और इसी वजह से यहाँ पर सभी पार्टियां उड़ जाएगी और इसी वजह से यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी अपनी साख भी नहीं बचा पाएगी, क्योंकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा को रोकने का काम बीजेपी करेगी। यहाँ पर दोस्तों किसान काफ़ी ज़्यादा है और इसी वजह से यहाँ पर दोस्तों सपा की लहर देखने को मिलेगी। आगे बात करते हैं बागपत की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी जो है दो सीटों पर कब्जा करेगी, यानी कि दो सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी की प्रचंड लहर देखने को मिलेगी। हालांकि यहां पर दोस्तों एक सीट ऐसी भी होगी जहां पर सपा का फैक्टर काम आ जाएगा, यानी कि वहां पर समाजवादी पार्टी अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। यहां पर भी दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी को जो है जनता नकारेगी और ऐसे में यहां पर सीधा मुकाबला बीजेपी का होगा सपा से। आगे बात करते हैं अलीगढ़ की सात सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर बीजेपी जो है चार सीटों पर जीत दर्ज करेगी, यानी कि चार सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी जीत का परचम लहरा देगी। हालांकि यहां पर दोस्तों दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा की नया उम्मीदवार पार लगाएंगे, यानी कि वहां पर दोस्तों सपा के साथ जनता रहेगी। हालांकि दोस्तों यहां पर एक सीट ऐसी भी रहेगी जहां पर बीजेपी और सपा को यहां पर हार का मुंह देखना पड़ेगा और वहां पर बसपा अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। हालांकि यहां पर कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहां पर दोस्तों चुनावी जंग जो है बीजेपी सपा के बीच यहां पर देखने को मिलेगी। हालांकि यहां पर दोस्तों बसपा भी होगी जो कि इस जंग में एंटर करना चाहेगी। आगे बात करते हैं आगरा की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर बीजेपी जो है सात सीटों पर काबिज हो जाएगी, यानी कि दोस्तों बीजेपी का तूफान यहाँ पर आएगा। हालांकि यहाँ पर सपा को भी दो सीटें मिल जाएगी। इसी बीच बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर जो है अपना खाता नहीं खोल पाएगी। कहा तो ये भी जा रहा है कि यहाँ पर दोस्तों कई ऐसी सीटें होगी जहां पर बसपा और कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी अपनी जमानत तक नहीं बचा पाएंगे। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सीधा मुकाबला जो है सपा और बीजेपी के बीच होगा। आगे बात करते हैं सहारनपुर की सात सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर बीजेपी जो है तीन सीटों पर काबिज हो जाएगी, यानी कि तीन सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी को कामयाबी मिलेगी और इसी के साथ ही चार सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा का पलड़ा भारी देखने को मिलेगा, यानी कि वहां पर सपा को जीत मिलेगी। इसी बीच यहां पर भी दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी को जो है निराशा ही हाथ लग पाएगी, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों इन दोनों पार्टियों का जो है जनता सफाया कर देगी।
आगे बात करते हैं बिजनौर की आठ सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों किसान काफ़ी ज़्यादा संख्या में और इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी को थोड़ा सा नुकसान होगा। बीजेपी के नाम यहाँ की पांच सीटें होगी और इसी बीच सपा के नाम यहाँ की तीन सीटें हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा की आंधी में बसपा और कांग्रेस पार्टी उड़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों इन दोनों पार्टियों का जनता सफाया करेगी। आगे बात करते हैं मुरादाबाद की छह सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों कहने की बात यहाँ पर यह रहती है कि बीजेपी और सपा के बीच सीधा मुकाबला होगा, ना की लड़ाई यहाँ पर देखने को मिलेगी इन दोनों पार्टियों में, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीत दर्ज करेगी तो सपा के नाम भी यहाँ की तीन सीटें होगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों दोनों ही पार्टियों के बीच कड़ा और बहुत ही बड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है अपनी नाक भी नहीं बचा पाएगी, क्योंकि यहाँ पर इन दोनों पार्टियों का जो है खाता नहीं खुलेगा। आगे संभल की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर दोस्तों हर पार्टी जो है संभल संभल के दाव खेलेगी और यहाँ पर किसके दाव सफल होंगे किसके नाकामयाब होंगे वह ओपिनियन पोल के आंकड़े बता रहे हैं। जहाँ पर दोस्तों बीजेपी यहाँ की तीन सीटों पर काबिज होगी और एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा अपने जीत का झंडे गाड़ेगी, यानी कि वहां पर सपा को कामयाबी मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों किसी प्रकार की सफलता बसपा और कांग्रेस पार्टी के हाथ में नहीं लग पाएगी, क्योंकि यहाँ पर इन दोनों पार्टियों को जनता नकार देगी। आगे बात करते हैं रामपुर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी, बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है सपा की आंधी में उड़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर सपा जो है पांचों सीटों पर काबिज हो जाएगी। ऐसे में सपा अपने बड़े गढ़ को बचा लेगी। आगे बात करते हैं अमरोहा की चार सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों काफी वर्चस्व की जंग देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी जो है दो सीटों पर काबिज होगी तो सपा के पाले में भी यहाँ की एक सीट जाएगी। इसी बीच बहुजन समाजवादी पार्टी के नाम भी यहाँ की एक सीट हो जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों त्रिकोणीय मुकाबला होगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। आगे शाहजहांपुर की छह सीटों के ओपिनियन पोल की बात करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर कब्जा करेगी। सपा का यहाँ पर दोस्तों तीन सीटों पर जो है वर्चस्व देखने को मिलेगा, यानी कि वहां पर सपा का बोलबाला दिखाई पड़ेगा। हालांकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है विफल हो जाएगी, नाकामयाब हो जाएगी, क्योंकि इन दोनों पार्टियों को जनता ऐसा नकारेगी कि ये पूरी तरह से जमींदोज हो जाएगी, पूरी तरह से भूमि में जो है घुस जाएगी। आगे बात करते हैं बरेली की नौ सीटों की ओपिनियन पोल की।
तो यहाँ पर बीजेपी पांच सीटों पर जीतेगी, तो सपा के पाले में यहाँ की चार सीटें जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपनी इज्जत नहीं बचा पाएगी, क्योंकि यहाँ पर इन दोनों पार्टियों का खाता नहीं खुलेगा। आगे बदायूं की छह सीटों की ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर जीत का परचम लहराएगी। तीन सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को कामयाबी मिलेगी। हालांकि एक सीट ऐसी भी होगी जहां पर बसपा काबिज होगी, यानी कि मायावती का हाथी वहां पर जीतेगा। हालांकि यहां पर कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी और सपा के साथ ही बसपा के बीच मुकाबला होगा। आगे बात करते हैं हाथरस की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी की आंधी आएगी, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी के नाम तीनों सीटें हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के मुकाबले में कोई पार्टी नहीं होगी। आगे बात करें फिरोजाबाद की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी एक सीट पर काबिज होगी, तो दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिलेगी। हालांकि यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी भी अपनी झोली में एक एक सीट समेटेंगे। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों हर पार्टी में मुकाबला होगा। आगे कासगंज की तीन सीटों की ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी जो है एक सीट पर कमल खिला देगी, तो एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिल जाएगी, वहां पर दोस्तों सपा अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। हालांकि एक सीट ऐसी होगी जहां पर बसपा को जीत मिलेगी, कांग्रेस पार्टी का यहां पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहां पर त्रिकोणीय मुकाबला होगा और यहां पर दोस्तों बसपा, सपा और बीजेपी के बीच नाक की लड़ाई देखने को मिलेगी। आगे बात करें एटा की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर काबिज होगी। सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में वर्चस्व की जंग यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच होगी। आगे मैनपुरी की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी, बसपा और कांग्रेस पार्टी सभी का खाता नहीं खुल पाएगा। यहाँ पर दोस्तों केवल और केवल समाजवादी पार्टी का तूफान देखने को मिलेगा और इसी वजह से यहाँ पर सपा के नाम चार सीटें हो जाएगी। आगे फर्रुखाबाद की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी जो है दो सीटों पर काबिज होगी। सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी तो कांग्रेस पार्टी भी यहाँ पर एक सीट पर काबिज हो जाएगी, लेकिन बसपा का यहाँ पर दोस्तों खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर बीजेपी, सपा और कांग्रेस पार्टी के बीच टक्कर होगी।
आगे कन्नौज की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी, बसपा और कांग्रेस पार्टी सभी को जो है सपा चित करेगी, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों सपा जो है तीनों सीटों पर काबिज हो जाएगी और इसी के साथ ही सपा का यहाँ पर एक ऐसी सुनामी देखने को मिलेगी जिसमें हर पार्टी बच जाएगी। आगे बात करें इटावा की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर जो है बीजेपी की आंधी आएगी, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी तीनों सीटों पर कब्जा करेगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। आगे औरैया की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी एक सीट पर कब्ज होगी, सपा के पाले में भी यहाँ की एक सीट जाएगी और बसपा भी यहाँ पर एक सीट पर जीत दर्ज करेगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी, सपा और बसपा के बीच कड़ा मुकाबला होगा। आगे कानपुर देहात की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी का तूफान आएगा और इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी के नाम चार सीट हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएंगे। आगे कानपुर नगर की दस सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी सात सीटों पर जीतेगी, तो तीन सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को कामयाबी मिलेगी। हालांकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता सफाया कर देगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी को रोकने का काम सपा करेगी। आगे जालौन की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर कब्जा करेगी। एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिलेगी। हालांकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता सुपड़ा साफ कर देगी। आगे बात करते हैं झांसी की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीतेगी, तो एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा का कब्जा होगा। हालांकि यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी को हार का मुंह देखना पड़ेगा। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी का मुकाबला सपा से होगा। आगे ललितपुर की दो सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का तूफान दोनों सीटों पर आएगा। इसी वजह से सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपना खाता नहीं खोल पाएंगे। आगे हमीरपुर की दो सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी एक सीट पर जीतेगी, तो एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को कामयाबी मिलेगी। हालांकि यहां पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता सफाया कर देगी। आगे महोबा की दो सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी का खाता नहीं खुलेगा, लेकिन सपा और बसपा के नाम यहाँ की एक एक सीट होगी और कांग्रेस पार्टी का भी यहाँ पर सफाया हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों सपा और बसपा के बीच जंग होगी। आगे बात करें पीलीभीत की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर काबिज होगी, तो सपा के पाले में भी यहाँ की दो सीटें जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच नाक की लड़ाई होगी। आगे बात करें लखीमपुर खीरी की आठ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी पांच सीटों पर काबिज होगी और सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी। इसी के साथ ही कांग्रेस पार्टी भी यहाँ पर अपना खाता खोलेगी, लेकिन यहाँ पर बसपा अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी को रोकने का काम सपा के साथ ही कांग्रेस पार्टी करेगी। आगे बात करते हैं सीतापुर की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी चार सीटों पर कब्जा करेगी, तो चार सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को भी सफलता मिलेगी और यहाँ पर एक सीट ऐसी होगी जहां पर मायावती का हाथी बाजी मारेगा। हालांकि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी का जनता सफाया कर देगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच कड़ा मुकाबला होगा। आगे हरदोई की आठ सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीतेगी। पांच सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा अपने जीत का परचम लहराएगी। हालांकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता खाता नहीं खोलेगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच जंग होगी। आगे उन्नाव की छह सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों सियासी रण में जो बीजेपी के नाम दो सीटें होगी, तो यहाँ पर सपा चार सीटों पर काबिज होगी। हालांकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएंगे। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच मुकाबला होगा। आगे बात करते हैं लखनऊ की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी सात सीटों पर काबिज होगी। दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिलेगी। हालांकि बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहां पर जनता सुपड़ा साफ कर देगी। ऐसे में यहां पर बीजेपी को रोकने का काम जो है सपा करेगी। आगे फतेहपुर की छह सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर जीतेगी। चार सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को कामयाबी मिलेगी। हालांकि यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएंगे। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा का पलड़ा जो है सभी पार्टियों पर भारी होगा। आगे बात करें रायबरेली की छह सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर जीतेगी। एक सीट ऐसी होगी जहाँ पर सपा को सफलता मिलेगी। हालांकि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के नाम जो है सबसे ज़्यादा तीन सीटें होगी। बसपा का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में कांग्रेस के घर में जो है कांग्रेस पार्टी और बीजेपी का सीधा मुकाबला होगा। आगे बात करें बांदा की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर कब्जा करेगी। एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को कामयाबी मिलेगी। हालांकि यहां पर बसपा का खाता नहीं खुलेगा। इसी बीच कांग्रेस पार्टी भी यहां पर अपना खाता खोलेगी। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी के विजय रथ को रोकने का काम जो है सपा और कांग्रेस पार्टी करेगी। आगे सुल्तानपुर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीतेगी। सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपना सफाया करा देंगे, यानी कि इन दोनों पार्टियों का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। आगे चित्रकूट की दो सीटों के ओपिनियन पोल की बात करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी की प्रचंड लहर देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी दोनों सीटों पर कब्जा करेगी। यहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपनी इज्जत नहीं बचा पाएंगे। आगे प्रतापगढ़ की सात सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर काबिज होगी। दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को कामयाबी मिल जाएगी। हालांकि यहां पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। इसी बीच राजा भैया की पार्टी के नाम अपने गढ़ में दो सीटें हो जाएगी। ऐसे में राजा भैया की पार्टी और सपा का मुकाबला बीजेपी से सीधे तौर पर होगा। आगे बात करें कौशाम्बी की तीन सीटों की ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी जो है अपना तूफान लाएगी। यहाँ पर बीजेपी के नाम तीनों सीटें हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता सफाया कर देगी। आगे प्रयागराज की बारह सीटों की ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर ग्यारह सीटों पर जो बीजेपी अपना कमल खिलाएगी। तो एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को कामयाबी मिलेगी। हालांकि यहां पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का किसी प्रकार का बोलबाला नहीं देखने को मिलेगा। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी सभी पार्टियों पर हावी होगी। आगे बाराबंकी की छह सीटों की ओपिनियन पोल की बात करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीतेगी। तो यहाँ पर सपा के नाम भी तीन सीटें होगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों जो बीजेपी और सपा के बीच कड़ा मुकाबला होगा। आगे अयोध्या की पांच सीटों की ओपिनियन पोल की बात करते हैं तो यहाँ पर बीजेपी का तूफान आएगा। बीजेपी के नाम यहाँ की पांच सीटें हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएंगे।
आगे बहराइच की सात सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों बीजेपी का तूफान आएगा। बीजेपी के नाम यहाँ की सात सीटें हो जाएगी। यहाँ पर जो है बसपा, सपा, कांग्रेस सब पार्टी का जनता सुपड़ा साफ कर देगी। आगे श्रावस्ती की दो सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर भी दोस्तों बीजेपी का दोनों सीटों पर कब्जा होगा। आगे गोंडा की सात सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों बीजेपी का तूफान देखने को मिलेगा और यहाँ पर भी सात सीटों पर जो बीजेपी अपना कमल खिलाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएंगे। आगे अमेठी की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर जीतेगी। एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिलेगी। हालांकि बसपा का यहां पर खाता नहीं खुलेगा। कांग्रेस पार्टी के नाम यहां की एक सीट हो जाएगी। आगे बात करते हैं अम्बेडकर नगर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, जहां पर छठे चरण में मतदान हुआ है तो यहां पर बीजेपी दो सीटों पर जीतेगी। सपा के नाम यहां की एक सीट होगी, लेकिन बसपा के नाम यहां की दो सीटें हो जाएगी। कांग्रेस पार्टी का हालांकि यहां पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में बसपा और बीजेपी के बीच यहां पर मुकाबला होगा। आगे बलरामपुर की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर काबिज होगी। सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी। तो वहीं दोस्तों यहाँ पर बसपा भी एक सीट पर जीत दर्ज करेगी। कांग्रेस पार्टी का हालांकि यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। आगे बात करें सिद्धार्थ नगर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की तो यहाँ पर बीजेपी का तूफान आएगा। इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी के नाम पांच सीटें हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएंगे। आगे बात करते हैं मायावती गढ़ बस्ती की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर कब्जा करेगी तो बसपा के नाम यहाँ की तीन सीटें होगी। और हालांकि यहाँ पर दोस्तों जो है सपा और कांग्रेस पार्टी अपनी इज्जत नहीं बचा पाएंगे। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बसपा और बीजेपी के बीच कड़ा मुकाबला होगा। आगे संत कबीर नगर की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर जीतेगी। एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिलेगी। हालांकि बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर सुपड़ा साफ हो जाएगा। ऐसे में बीजेपी को यहाँ पर रोकने का काम जो है सपा करेगी। आगे महाराजगंज की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी दो सीटों पर अपना कमल खिला देगी। तो दो सीटें ऐसी होगी जहां पर दोस्तों सपा जीतेगी। एक सीट ऐसी होगी जहां पर बहुजन समाजवादी पार्टी का दोस्तों हाथी आएगा। हालांकि कांग्रेस पार्टी का यहां पर खाता नहीं खुल पाएगा। आगे गोरखपुर की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर दोस्तों नौ सीटों पर जो है बीजेपी काबिज हो जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी को करारी हार का मुंह देखना पड़ेगा। आगे बात करें कुशीनगर की सात सीटों के ओपिनियन पोल की तो यहाँ पर बीजेपी पाँच सीटों पर काबिज होगी। तो यहाँ पर दो सीटें ऐसी होगी जहाँ पर सपा का पलड़ा भारी देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएंगे। आगे देवरिया की सात सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीतेगी, दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा को सफलता मिलेगी। हालांकि यहां पर दोस्तों दो सीटें ऐसी भी देखने को मिलेगी जहां पर मायावती का हाथी बाजी मारेगा। इस बीच कांग्रेस पार्टी को यहां पर निराशा हाथ लग पाएगी, क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बसपा, सपा और बीजेपी के बीच कड़ा मुकाबला होगा। आगे बात करें बलिया की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी तीन सीटों पर जीतेगी, तो सपा के पाले में भी यहाँ की दो सीटें जाएगी। इससे बीच बहुजन समाजवादी पार्टी के नाम यहाँ की एक सीट हो जाएगी और यहाँ पर दोस्तों अन्य भी एक सीट पर बाजी मारेंगे, लेकिन कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर जनता सफाया कर देगी। और इस प्रकार से अभी हमने आपको जो एक एक करके छठ जिलों का ओपिनियन पोल दिखा दिया है, जहां पर अभी तक तीन सौ उनपचास सीटों पर मतदान संपन्न हो चुका है और सात मार्च 2022 को जो है आखिरी और सातवें चरण के लिए नौ जिलों की चौपन सीटों पर जनता की ओर से वोटिंग होगी और इसी के साथ यहां पर दोस्तों UP Chunav समाप्त हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी तक तीन सौ उनपचास सीटों पर जहां जहां मतदान हुआ है वहां पर दोस्तों किस प्रकार के जनता के मूड सामने आ रहे हैं वह यहाँ पर ओपिनियन पोल के आंकड़े बता रहे हैं। जहां पर दोस्तों फाइनल ओपिनियन पोल के आंकड़े यूपी की तस्वीर को साफ करें और बता रहे हैं कि यहां पर बीजेपी की सरकार फिर से बनेगी। बीजेपी के नाम यहां की 207 सीट हो जाएगी तीन सौ उनपचास में से, और दोस्तों 121 सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को जीत मिलेगी और यहाँ की तेरह सीटें ऐसी होगी जहां पर मायावती का हाथी जीतेगा। हालांकि दोस्तों कांग्रेस पार्टी के हाथ में भी पांच सीटें चली जाएगी और अन्य के नाम यहाँ की तीन सीटें होगी। इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर बीजेपी और सपा के बीच मुकाबला तो होगा, लेकिन सपा जो है बीजेपी को सत्ता में आने से नहीं रोक पाएगी। तो इस प्रकार से यह था UP Chunav 2022 के छह चरणों का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ इस वीडियो को जो है शेयर कर दे। तो आप सभी का वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।